अस्सलाम वालेकुम dear students, welcome back xpacademy.com, जहां पर आप step by steps AutoCAD Urdu में सीख रहे हैं। डियर स्टूडेंट्स, आज के लेसन में हम लोग कंस्ट्रक्शन लाइन के बारे में देखेंगे। AutoCAD के अंदर कंस्ट्रक्शन लाइन को कैसे ड्रॉ किया जाता है, उसके ऊपर काम कैसे किया जाता है। कंस्ट्रक्शन लाइन को बेसिकली AutoCAD के अंदर एक्स लाइन भी कहा जाता है। एक्स लाइन से मुराद डियर स्टूडेंट्स एक ऐसी लाइन जिसके आपके पास कोई लिमिट नहीं होगी। जो आपके पास कंस्ट्रक्शन लाइन होती है इसका आपके पास ना तो कोई फर्स्ट पॉइंट होगा ना ही कोई लास्ट पॉइंट होगा। तो स्टूडेंट्स, जब भी आप इसको ड्रॉ करेंगे आपके पास ये एक अनलिमिटेड लाइन ड्रॉ होगी। तो आइए स्टूडेंट्स, ओपन कर लेते हैं अपना AutoCAD. AutoCAD के ऊपर जस्ट आप डबल क्लिक करें तो स्टूडेंट्स मेरे पास मेरा AutoCAD ओपन हो चुका है। सबसे पहला काम हमेशा की तरह अपने यूनिट सेटअप करने हैं और UCS icon को हमने लॉक कर देना है। तो इस काम के लिए मैं UC view display UCS icon और ओरिजिन कर देता हूं। जैसा कि मैंने आपको लास्ट लेसन के अंदर भी बताया था, हमारे पास कुछ शॉर्टकट्स भी हैं जिनके थ्रू हम फॉर्मेट्स, यूनिट्स फॉर्मेट्स को सेट कर सकते हैं। वो शॉर्टकट क्या है, UN enter कर दें कीबोर्ड से तो यूनिट्स आपके पास आ जाएगा। इंजीनियरिंग, फिट्स और इंच, ओके, डी इंटर कर दें, डायमेंशन आ जाएगा। मॉडिफाइड के अंदर जाएं आप, इंजीनियरिंग, फिट्स और इंच, ओके, और क्लोज कर देंगे तो आपके पास ये आ जाएगा। अब कंस्ट्रक्शन लाइन, अब XL भी कीबोर्ड से एंटर कर सकते हैं, XL, X और L। जब आप XL enter कर देते हो तो इसकी ये शॉर्टकट बन जाती है। मैं इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। जैसे कंस्ट्रक्शन लाइन के ऊपर मैंने क्लिक कर दिया डियर स्टूडेंट्स, मुझको ये कह रहा है एक्स लाइन का बताएं पॉइंट किधर है। आपके पास आपका ये ब्लैक एरिया है, जहां पर भी आप इसे क्लिक कर देंगे वो आपकी लाइन का स्टार्ट पॉइंट होगा। यानी कि मैं इसे जैसे क्लिक कर दूंगा, अब ये जो मेरे पास मेरी लाइन है मैं इसको मिडल से यहां से मैंने इसको एक्टिव किया है। आप इसे क्लिक करते जाओ, जैसे जैसे डियर स्टूडेंट्स आप इसको क्लिक करते जाओगे ये लाइन आपके पास ड्रॉ होती जाएगी। तो आपके पास ये लाइन ड्रॉ होती जाएगी जहां जहां पर आप इसे क्लिक करते जाएंगे। लेकिन इस लाइन के आपके पास कोई लिमिट नहीं होती है। एक्स लाइन आपके पास एक अनलिमिटेड लाइन है। वापस में देखें, मैंने जैसे इसको जिस जिस जगह पर क्लिक किया मैंने इसको ड्रॉ कर डाला। अब जैसा मैंने आपको बताया था इसकी कोई लिमिट नहीं है। जब आप इधर क्लिक कर देते हो, इसको आप पॉइंट दे देते हो तो आप सेंटर से इसको हर तरफ लगा रहे होते हो, लेकिन इस लाइन की वैल्यू आपके पास कुछ भी नहीं है, यानी कि आप इसकी लेंथ मालूम नहीं कर सकते हो। अब अगर आप लीनियर डायमेंशन के ऊपर चले जाएं, स्पेस लगा दें, 1 पॉइंट दें, देखें आपको ये नहीं दे रहा। लेजेंड के ऊपर आ जाए तो वैसे कोई पॉइंट दे दें, तो देखिए फिर भी आपको ये वैल्यू निकाल के नहीं दे रहा। अगर मैं एंगल ले लूँ दो लाइनों का, एक पॉइंट दे दूसरा पॉइंट दे, तो ये नहीं कि इसके ऊपर कोई भी डायमेंशन काम नहीं करती है। आए इसके अंदर कुछ और ऑप्शंस देखते हैं। तो जब हम कंस्ट्रक्शन लाइन के अंदर जाते हैं, हमने इसको पॉइंट दे, जैसे मैं इसको पॉइंट दे दूंगा तो मेरे पास ये तमाम ऑप्शन खत्म हो जाएंगी। देखिएगा हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल, एंगल्स, यानी कि ब्रैकेट्स के अंदर जितनी भी ऑप्शन है खत्म हो जाती है। मैंने क्लिक किया तो अब आप देखिए, अब आप जिधर क्लिक करते जाएंगे उधर ये आती जाएगी। लेकिन आए देखते हैं इनसे पहले जो ऑप्शन थे इनको एक्टिव कर लेते हैं। कंस्ट्रक्शन लाइन के ऊपर मैं गया, मैं इसको पॉइंट नहीं देना चाह रहा हूँ, RHOR यानी कि हॉरिजॉन्टल लाइन एक्टिव करना चाह रहा हूँ। तो आप अपने कीबोर्ड से H enter कर दें कीबोर्ड से। क्यों? आपके पास यहाँ पर H capital आ रहा है। अब जैसे मैं यहां से H enter कर देता हूं अपने कीबोर्ड से, मैंने H enter किया तो ये देखिए मेरे पास हॉरिजॉन्टल लाइन मेरी आ चुकी है। अब इसे जिधर जिधर क्लिक कर दूंगा वहां वहां ये लाइन चलती जाएगी। देखिए जहां जहां से मैं क्लिक कर रहा हूं वहां ये मेरी लाइन ऑटोमेटिकली चलती जा रही है। अगेन मैं इसे स्केप कर देता हूं, मैंने इसको स्केप कर दिया। अगेन वही बात है, ये जो लाइन आपके पास आई है ये आपके पास एक अनलिमिटेड लाइन है, इसकी आपके पास कोई लिमिट नहीं है। अगेन कंस्ट्रक्शन लाइन के ऊपर जाएं, नेक्स्ट क्या है, वर्टिकल। आप we enter करते हैं अपने कीबोर्ड से। अब जितना आगे आप क्लिक करते जाएंगे आपके पास वर्टिकल लाइन एक्टिव होती जाएगी। देखिए ये आपके पास वर्टिकल लाइन एक्टिव हो रही है। इसी तरह से जो इसके अंदर नेक्स्ट ऑप्शन है, वापस आप कंस्ट्रक्शन लाइन के ऊपर आप आ जाएं। नेक्स्ट क्या है, ANG angle. आप A enter करें कीबोर्ड से। अब ये आपसे एंगल मांग रहा है तो मैं इसको एंगल डियर स्टूडेंट्स दे देता हूँ 45 का। अब मैं जिस जगह पर भी क्लिक कर देता हूँ तो ये मेरे पास 45 के एंगल पर ही लाइन ड्रॉ हो रही है। देखिए ये मेरे पास 45 के एंगल पर लाइन ड्रॉ हो रही है। तो यहां से मैं कुछ लाइनें कम कर देता हूं, मैंने ये कुछ लाइनें कम कर डाली हैं। अब देखिए मेरे पास ये कुछ लाइनें आ चुकी है, यानी कि ये जो मेरे पास लाइन है ये मेरे पास 45 के एंगल पर लाइन है। लेकिन डियर स्टूडेंट्स मुझको कंफर्म करना है इसका एंगल क्या है। बाज़ औक़ात आपको लाजमी कंफर्म करना पड़ता है। तो आप एंगलर के ऊपर जाओगे, एक पॉइंट तो दूसरा पॉइंट तो आपको एंगल मालूम नहीं हो पाएगा। अब इसके लिए आपने क्या करना है, आप वापस एक लाइन पे क्लिक करोगे डियर स्टूडेंट्स। लाइन के ऊपर क्लिक करने के बाद अगेन ऊपर क्लिक कर डालो और फिर उसके बाद आप इस तरफ क्लिक कर डालो। अब देखिए एक क्लिक मैंने ये कर दिया, दूसरा क्लिक मैंने इसको यहाँ पे कर दिया। अब अगर आप देखा जाए यहाँ पे तो मेरे पास लाइनों के ऊपर लाइनें मौजूद हैं, लाइनों के ऊपर लाइनें मौजूद हैं। देखिए ये मैं इसे डिलीट कर दूं तो मेरे पास ये नीचे लाइनें दो मौजूद है, लेकिन मैं कंट्रोल जी कर देता हूं वापस। मैं एंगुलर के ऊपर चला जाऊंगा, मैंने एक क्लिक किया और दूसरा क्लिक किया और आगे जाकर कहीं भी क्लिक कर देता हूं। मैं इसके डिम स्केल को बढ़ा देता हूं। देखा आपने अब हुआ क्या, बेसिकली ये जो मैंने लाइनें ली हुई थी तो मुझे एंगल इनका मिला है, लेकिन अगर मैं इनको डिलीट कर देता हूं नीचे से तो देखें क्योंकि सेम टू सेम हमने इन्हीं के ऊपर लाइन लगाई है और आपको याद होना चाहिए अभी अभी हमने 45 का एंगल एंटर किया है। तो इस तरह से आप इसको फाइंड आउट करते हो, लेकिन ये जस्ट आप कंफर्म कर सकते हो आपके पास एंगल क्या है। अगेन मैं इधर आ गया हूं, इन सबको मैंने डिलीट कर दिया।
इसके बाद इसके अंदर जो ऑप्शन आ रही है कंस्ट्रक्शन लाइन के अंदर, वो आपके पास कौन सी ऑप्शन है। अगेन आप कंस्ट्रक्शन लाइन के ऊपर चले जाएं, बाइसेप्स अभी भी नहीं मैं नहीं करवा रहा डियर स्टूडेंट्स आपको। ऑफसेट्स कहा जाता है दो लाइनों के बीच के फासले को। Let's say आपके पास एक लाइन यहां पर है और एक लाइन यहां पर है। अब अगर इनके दरमियान का फासला मैं स्पेस लगाऊंगा, डेफिनेटली मैं इसको कंफर्म नहीं कर सकता स्पेस से, तो इसके लिए आप क्या करोगे, लाइन के ऊपर क्लिक कर डालें। ये नहीं कि आपने लीनियर डायमेंशन के ऊपर क्लिक कर दिया, अब एक क्लिक नीचे करेंगे, दूसरा क्लिक आप ऊपर जाके करेंगे, तो तीसरा क्लिक मिडल पे कहीं भी आप कर दें। तो मैंने ये क्लिक कर दिया, तो देखें हमारे पास दरमियान में क्या आया, 2 फीट्स और 11 इंच की वैल्यू आ चुकी है। ये बेसिकली ये जो 2 फीट्स 11 इंच की वैल्यू है इसको ऑफसेट्स कहा जाता है। दो लाइनों के बीच में का जो फासला होगा उसको ऑफसेट्स कहा जाएगा AutoCAD के अंदर। अब फिर देखिएगा मैंने क्या किया था, मैं कंस्ट्रक्शन लाइन के ऊपर गया और XL या एंटर करता हूँ अपने कीबोर्ड से, मैंने इसको H enter कर दिया और ऊपर कहीं भी क्लिक कर देता हूँ जाके। अब आप डायमेंशंस के ऊपर चले जाएं, एक क्लिक नीचे कर दें और एक क्लिक ऊपर को जाके कर दें, तो देखिए बीच का फासला जो आएगा ये आपके पास आपका ऑफसेट्स कहलाएगा। बहरहाल अब मैं इसको ऑफसेट देना चाह रहा हूं, तो उसके लिए मैं क्या कर दूंगा, मैं कंस्ट्रक्शन लाइन के ऊपर गया, H enter कर दिया कीबोर्ड से और then मैं V enter कर देता हूं वर्टिकल के लिए। अब मेरे पास एक हॉरिजॉन्टल लाइन है और एक वर्टिकल लाइन है। तो डियर स्टूडेंट्स अब मैं क्या करूंगा, अगेन मैं कंस्ट्रक्शन लाइन के ऊपर चला जाऊंगा और अब मैं O press कर देता हूं ऑफसेट्स के लिए। इसमें क्या होगा, अब एक लाइन से दूसरी लाइन के दरमियान में जो वैल्यू होगी वो हमारी मर्जी की आ जाएगी। हम अगर चाह रहे हैं हमें हर 2 फीट्स के बाद, हर 6 इंच के बाद, हर 3 इंच के बाद, जैसे मैथ के कॉलम्स बने होते हैं वैसे मुझे कॉलम चाहिए, तो मैं क्या करूंगा, ओ एंटर कर देता हूं। क्यों, मेरे पास यहां पर ऑफसेट्स एक्टिव है, मैंने ओ एंटर किया, मुझसे ये पूछ रहा है ऑफसेट डिस्टेंस बताएं कितना है, तो डियर स्टूडेंट्स यहां पर मैं देता हूं 6 इंच, सिंपली 6 एंटर कर दें। अब कहता है सिलेक्ट अलाइन ऑब्जेक्ट। आपके पास दो लाइनें हैं, एक आपके पास हॉरिजॉन्टल लाइन है, एक आपके पास वर्टिकल लाइन है। अब आपने क्या करना है, इनमें से किसी एक को सिलेक्ट कर दो जिसके ऊपर आप काम करना चाह रहे हो। तो मैंने इसको सिलेक्ट कर दिया, अब आपकी लाइन सिलेक्ट हो चुकी है। अब कहता है साइड ऑफ ऑफसेट्स बताओ कौन सी है। आपके पास दो साइड हैं, एक लेफ्ट साइड है, एक राइट साइड है। अब आप जिस तरफ को भी क्लिक करोगे उस तरफ आपके पास ऑफसेट्स निकल कर चला जाएगा। देखिए क्लिक मैं इधर कर देता हूं। अब एक चीज आप गौर कीजिएगा स्टूडेंट्स, क्लिक मैंने इसको कितने दूर किया, देखिए मैंने लाइन को पिक किया, क्लिक में से इस एरिया पे कर रहा हूं, लेकिन अगर आप गौर करें लाइन खास फासले पे जा रही है। देखिए अगर मैं क्लिक इसके बिल्कुल करीब कर दूं तो फिर क्या होगा, फिर भी ये बिल्कुल एक खास फासले पे जाएगी। ऐसा क्यों है?
एस्केप करें, कंस्ट्रक्शन लाइन के ऊपर जाएं और ओ प्रेस करेंगे। ऐसा इसलिए है क्योंकि यहाँ पर मैंने 6 इंटर किया हुआ है। अगर यहाँ पर मैं 1 फिट्स दे देता हूँ, अब क्या होगा, अब आप लाइन को पिक करो और उठाकर आगे फेंको। देखें अभी आपकी लाइन 1 1 फिट्स के फासले पे आगे की जानिब निकल रही है। तो इसको उठाएं, ऊपर की तरफ ले जाएं, तो आप आगे भी क्लिक कर सकते हो बहुत ज्यादा, और अगेन आप नीचे भी क्लिक कर सकते हो। तो डियर स्टूडेंट्स, आप समझ गए होंगे ऑफसेट्स क्या चीज है। ऑफसेट्स दो लाइनों के अंदर मेन फासला देने के लिए एक ऑब्जेक्ट यूज किया जाता है ऑफसेट्स को। Then जब आप ऑफसेट्स वगैरह लगा देते हो, क्योंकि प्रैक्टिकली जब हम काम करेंगे डेफिनेटली आपको इतनी बड़ी लाइंस तो पेपर के ऊपर नहीं चाहिए होगी, आपको एक लिमिट चाहिए होगी। कंस्ट्रक्शन लाइन भी बेसिकली एक फर्जी लाइन है, ये किसी खास मकसद के लिए ली जाएगी, वो मैं आपको आगे जाकर बताऊंगा। अब आप क्या करेंगे, ट्रिम का यूज करो आप। अब ट्रिम क्या चीज है, यहाँ पर ट्रिम किसी भी चीज को काटने के लिए यूज किया जाता है। ट्रिम को भी मैं डिटेल से आपको आगे जाकर बता रहा हूँ, लेकिन अभी आप ट्रिम के ऊपर क्लिक करें और एक स्पेस लगा दें। अब आप एक क्लिक इधर करें, दूसरा क्लिक ऊपर कर दें, या हर एक लाइन को क्लिक कर दें, जैसे आपकी मर्जी है। हर लाइन को क्लिक करेंगे तो देखें आपका टाइम वेस्ट होगा। एक पॉइंट दें, दूसरा पॉइंट दें, एक पॉइंट दें और दूसरा पॉइंट दें। ये देखें अब क्या हुआ, मेरे पास मेरा टारगेट अचीव हो चुका है, मेरे पास एक नेट शेप बनी आ चुकी है। अब मैंने अनलिमिटेड लाइंस को यूज करते हुए, कंस्ट्रक्शन लाइन को यूज करते हुए मैंने लिमिटेड लाइंस बना डाली हैं। अब ये मेरे पास एक लिमिट में आ चुकी है। अब आप इधर आ जाएं, स्पेस लगा दें, एक पॉइंट ये, दूसरा पॉइंट ये, देखें 7 फिट्स है और यहाँ पे देखें 6 फिट्स है। आगे इधर आ जाए, एक पॉइंट ये, दूसरा पॉइंट ये 7 फिट्स है और ये 6 फिट्स है। तो डियर स्टूडेंट्स, ये था हमारा लेसन कंस्ट्रक्शन लाइन के बारे में। अब स्टूडेंट्स, मैं हमेशा की तरह जैसे मैं आपको कहता हूँ, जो बेसिक चीज़ है आपके पास वो है प्रैक्टिस, प्रैक्टिस, प्रैक्टिस। अगर आप प्रैक्टिस करते रहेंगे तो यकीन जाने आप AutoCAD के ऊपर इजीली काम कर लेंगे। हाँ, अगर आप जस्ट हर चीज़ अपने पास नोट करते जाओगे, कॉपी पे लिखते जाओगे, तो उसका आपको इतना फ़ायदा नहीं होगा। तो प्लीज़ जब भी आप AutoCAD की प्रैक्टिस करें या AutoCAD की वीडियोस वगैरह देखें, कॉपीज वगैरह अपने हाथ में ना लें, जस्ट आप देखें क्या हो रहा है, फिर उसको अप्लाई करने की कोशिश करें। जब आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा then उनको अपने वर्डिंग के अंदर आप उस कॉपी में राइट करें। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, तो मजीद मालूमात के लिए और अपडेट के लिए प्लीज़ आप विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट www.xpacademy.com। xpacademy.com एक ऐसी वेबसाइट है जहां पर तमाम कंप्यूटर कोर्सेज आपको फ्री ऑनलाइन करवाए जाते हैं बगैर किसी माहाना फीस के, बगैर किसी एक्स्ट्रा चार्जेस के। इसके अलावा आप हमें मेल कर सकते हैं xpacademy@ymail.com पर, या आप हमें किसी भी वक्त आप हमारे हेल्पलाइन पर कॉल कर सकते हैं 0343-9017779। अपनी दुआ में याद रखिएगा। नेक्स्ट लेसन में फिर हाजिर होंगे, उस वक्त तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।